नमस्कार सभी कन्या राशि के दोस्तों, आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। आज के इस वीडियो में आपको ये जानकारी देंगे कि वर्ष 2024 में कौन सा वो विशेष समय रहेगा जब आपको सावधानी पूर्वक कार्य करना चाहिए और पर्टिकुलर डेट वाइज आज मैं आपको जानकारी दूंगा, इसलिए वीडियो को पूरा सुने, अंत तक सुने, आपको बहुत कुछ सीखने को और समझने को प्राप्त होगा। ज्योतिष एक प्रॉपर विज्ञान है, ग्रहों पर आधारित है, इसमें किसी भी प्रकार का किंतु परंतु और दो मत नहीं है। आज यही जानकारी आपके लिए यहाँ लेकर के आया हूँ। मित्रों, हर राशि के मित्र भी हैं और दुश्मन भी हैं, हर ग्रह की मित्र के मित्र हैं, शत्रु हैं। ये चक्र है, ऐसे ही हमारे भी होते हैं। अब जो आपके लिए फेवरेबल फेवरेबल सारा समय था पूरे वर्ष 2024 का, वो तो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। और एक नहीं, इनफैक्ट तीन अलग-अलग मैंने उसमें सीरीज़ बनाई है आपके लिए, जो आप प्लेलिस्ट में देख सकते हो, एंड बटन में देख सकते हो, कार्ड में देख सकते हो, जो कोने पर आता है, यहाँ सारा उसमें मेंशन होता है। अब यहाँ पर पेपर पेन ज़रूर रख लेना, क्योंकि मैं फल को शुरू करने जा रहा हूँ। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब फॉलो अवश्य करना। इसके अलावा अगर आप अपना वार्षिक राशिफल बनवाना चाहते हैं 2024 का, तो उसके लिए भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं, Kundli बनवाने के लिए, दिखाने के लिए भी। तो आइए शुरुआत करते हुए सबसे पहले आपसे बात करते हैं आपकी राशि के जो स्वामी बुध ग्रह हैं, उनके आखिर मित्र कौन-कौन हैं। तो बुध के मित्र तो शुक्र भी हैं, शनि भी हैं, और बुध तो मित्र गुरु को भी मानते हैं, सूर्य को भी मानते हैं, चंद-, चंद्रमा को तो दुश्मन मानते हैं, पर इनकी विशेष रूप से चंद्रमा के साथ शत्रुता होती है और मंगल को भी ये अपना सम-, शत्रुता की दृष्टि से देखते हैं। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करते हुए आपसे कहना चाहूँगा कि दिनांक 20 फरवरी, जी हाँ, ये तारीख नोट कर लें, 20 फरवरी से और 7 मार्च तक आपको बहुत ध्यान रखना होगा, क्योंकि ये आपकी कन्या राशि है, इसके स्वामी बुध हैं और ये आपका कैरियर का घर है, इसके भी स्वामी बुध हैं, मिथुन राशि। इन दो महत्वपूर्ण घरों के स्वामी होकर के बुध इधर शनि के साथ छठे भाव में रहेंगे और इसी टाइम पीरियड में रहेंगे जो मैंने भी आपको बताया, 20 फरवरी से 7 मार्च। ये अच्छा टाइम नहीं है, इसमें रोग, चोट का, शत्रु बाधा का भय बनेगा और स्वास्थ्य प्रॉब्लम, ल्यूकोडर्मा, एलर्जी, गले छाती से संबंधित विकार, ये सब चीज़ें जल्दी आपके शरीर में घर बना लेंगी। तो इसलिए ध्यान रखते हुए आपको चलना होगा। इसके अलावा ये आगे भी अभी आपको हिदायत बरतनी है, क्योंकि इधर नीच के बुध हो जाएंगे दिनांक 7 मार्च को सुबह 10 बजे, और उसके बाद 26 मार्च तक ये यहाँ रहेंगे बुध नीच के होकर के, कैरियर को, मान सम्मान को और दाम्पत्य जीवन को बाधा पहुंचाएंगे। इन तीन चीज़ों में काफ़ी विशेष ध्यान रखते हुए चलना होगा। फिर तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है वो है 26 मार्च से इधर मेष राशि में आएंगे और उसके बाद 9 अप्रैल तक मेष में रहेंगे, यानी कि फिर मेष राशि को पीड़ित करेंगे। लगभग यहाँ पर इनका रहना, राशि के स्वामी होकर के अष्टम में रहना, ये रिसर्च वगैरह के लिए तो अच्छा होता है, आपका बौद्धिक स्तर तो बढ़ाएगा। यहाँ से ये पैसे को देखेगा, पैसे के लिए भी ठीक है, बट स्वास्थ्य कारणों से यह परिवर्तन बिल्कुल भी उचित नज़र नहीं आता, इसलिए हेल्थ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद जो मैं आपसे बात करना चाहता हूँ वो है आपकी राशि के लिए मंगल अच्छा फल नहीं देते, और मंगल धोखे के स्वामी हैं और आयु के स्वामी हैं, और मंगल ग्रह इधर शनि के साथ में रहेंगे दिनांक 15 मार्च से लेकर के शाम को और 22 अप्रैल तक, यानी कि आयु का अष्टम का स्वामी इधर शनि के साथ छठे में रहेगा। आयु को खतरा उत्पन्न करता है, स्वास्थ्य को पीड़ा करता है। अगर किसी को आयु में वैसे कष्ट चल रहा है तो उन लोगों को काफ़ी विशेष ध्यान रखना होगा, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ, मतलब लापरवाही नहीं बरतनी। और शत्रु भय आपको रहेगा, शत्रुओं से सतर्क रहना पड़ेगा, उनके द्वारा आपको कोई क्षति पहुंच सकती है। ऐसे ग्रह योग आपकी राशि में मुझे बनते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, तो ये बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। इस बात का ध्यान रखते हुए आपको आगे प्लानिंग करते हुए चलना चाहिए। अब मैं आपसे बात करूंगा नेक्स्ट राशि के विषय में, मतलब ये जो परिवर्तन और इसमें आगे कौन सा कैसा रहेगा। तो यहाँ एक मंगल राहु का अंगारक दोष बनेगा कन्या राशि के लिए। अब ये अंगारक दोष के साथ में मंगलिक दोष भी बनेगा और ये दोष बनेगा सेवन्थ हाउस पर, पति पत्नी के घर में। और फिर यहाँ से मंगल की दृष्टि कैरियर पर होगी, शत्रु दृष्टि मान सम्मान पर होगी और एक दृष्टि धन के घर पर होगी, और ये अंगारक दोष वाली दृष्टि और मंगलिक दोष वाली रहेगी।
अब ये अंगारक दोष जो एक्टिवेट होगा ये 23 अप्रैल को हो रहा है और 1 जून तक रहेगा। अच्छा नहीं होता, दिक्कत आएगी, थोड़ा अलर्ट रहना पड़ेगा और विशेष रूप से दाम्पत्य जीवन, कैरियर में और धन के व्यय बहुत सोच समझ के योजनाबद्ध तरीके से करने चाहिए। इसके अलावा आपका जो मंगल है इधर आ जाएगा मेष राशि में और यहाँ भी मंगलिक दोष बनेगा और ये 1 जून को आ रहा है और 12 जुलाई तक यहाँ रहेगा, तो यहाँ भी अलर्ट रहना पड़ेगा। तो कहने का मतलब है कि मंगल की जो स्थिति चल रही है इधर 11 में, 12 में, उधर 1 में, इधर रहेगी लगभग लगभग 4 महीने के आसपास, ऐसे मान के चलिए मोटा मोटा 15 मार्च से लेकर के और 12 जुलाई तक, मतलब 3 महीने का जो समय रहेगा ये उतार चढ़ाव वाला रहेगा ड्यू टू मंगल। और इसमें सबसे ज़्यादा बाधा है एक तो धोखे को लेके, स्वास्थ्य को लेकर के, दाम्पत्य जीवन को लेकर के और कैरियर को लेकर के, जिसमें एक फ्लैक्चुएशन आपके देखने को मिलेगी। जो पॉजिटिव साइन है वो तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बट क्या होता है, ऐसा नहीं है कि इस टाइम पीरियड में आपके साथ बहुत बुरा होगा, आपका कैरियर बहुत बुरा हो जाएगा, ऐसा भी नहीं है। जो अदर ग्रह हैं वो तो आपको अपने रिजल्ट देते रहेंगे ही, बट अभी हम वो आगा वाले दृष्टिकोण से बात कर रहे हैं, तो इसलिए मैंने कहा कि इस टाइम पीरियड में थोड़ा सावधान रहें। और एक फिर 20 अक्टूबर को आपके मंगल यहाँ लाभ स्थान में नीच हो जाएंगे, तो मंगल नीच लाभ में होंगे तो लाभ में भी कमी करेंगे, लाभ का फ्लो जो है आपका वो रुकेगा और इसमें बड़े भाई बहनों के साथ आपका रिलेशन खराब होगा, उस पर भी यहाँ पर कष्ट आएगा, ऐसा आपकी राशि कहती है, तो उस चीज़ का ध्यान रखते हुए आपको चलना होगा। ऐसे ग्रह गोचर बन रहे हैं। दोस्तों 17 अक्टूबर से और 16 नवंबर तक सूर्य आपके यहाँ पर नीच हो जाएंगे पैसे और परिवार के घर में, और वो भी खर्च के स्वामी होकर के, यानी कि बारहवें का स्वामी या धन के घर में नीच होगा, तो धन का अपव्यय, पैसा ज़्यादा खर्च होगा इस टाइम पीरियड में, पारिवारिक मतभेद बढ़ेंगे, तो ध्यान रखना। ये एक पॉइंट है जो आपको समझने का था, बहुत ज़रूरी था। तो ये है आपकी ग्रह स्थिति। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इस एक बार फिर नई वीडियो लेकर के आपके बीच में आऊँगा और अभी आपसे इजाज़त चाहता हूँ। नमस्कार।